Krishika, आज तुम घर जाकर सब तैयारी कर लेना और तुम मुझे कल 11 बजे पुल के पास मिलना।
पर हम लोग जो ये कर रहे हैं वो सही है क्या? अगर भैया को पता चला तो हम दोनों को जान से मार देंगे।
मैं जानता हूँ अगर उन्हें पता चल गया तो हमें जान से मार देंगे, लेकिन वो हमें जीते जी एक होने भी नहीं देंगे। और वैसे भी हम हमेशा के लिए थोड़ी ना भाग रहे हैं, कुछ दिनों के बाद फिर वापस आ जाएंगे और फिर तुम्हारे भैया भी मान जाएंगे। और आखिर तुम उनकी इकलौती बहन जो हो, वो तुमसे कब तक नफरत करते रहेंगे।
पर Varun, मुझे डर लग रहा है।
अगर तुम ऐसे डरोगी तो हम कभी एक नहीं हो पाएंगे। अब तुम ज़्यादा मत सोचो, कल मुझे 11 बजे पुल के पास मिलना। अच्छा ठीक है, अब तुम घर जाओ।
ये Varun अभी तक क्यों नहीं आया? मैं कितनी देर से इसका इंतजार कर रही हूँ। सुबह से शाम हो गई, Varun अभी तक नहीं आया। कहीं उसने मेरे साथ धोखा तो नहीं किया? अब मैं क्या करूं? अगर मैं घर वापस जाती हूँ तो भैया मुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। मैं अकेली कहाँ जाऊँ?
इतनी दोपहर में और इतनी धूप में ये लड़की अकेली यहाँ पर बैठी क्या कर रही है?
आप इतनी दोपहर में और इतनी धूप में यहाँ बैठी क्या कर रही हैं? और आप रो क्यों रही हैं? आप यहाँ पर किसी का इंतजार कर रही हैं क्या, या फिर कोई और बात है? बोलिए ना, आप कुछ बोलती क्यों नहीं? देखिए, इस तरह रोने से कुछ नहीं होगा। अगर आप मुझे कुछ बताएंगी तो हो सकता है मैं आपकी कुछ मदद कर सकूं।
मैं आपको क्या बताऊं, मैं सुबह से Varun का इंतज़ार कर रही हूँ, लेकिन वो नहीं आया। वो कह रहा था तुम मेरा पुल के पास इंतज़ार करना, वहीं मिलेंगे, लेकिन वो अभी तक नहीं आया।
ये Varun कौन है?
Varun और मैं एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और आज घर से भागकर हम दोनों घर वालों को बिना बताए शादी करने जा रहे थे, लेकिन Varun अभी तक नहीं आया। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है, मैं क्या करूं?
तुम रो मत, क्योंकि रोने से कुछ नहीं होगा। ऐसा करो, तुम अपने घर वापस चली जाओ।
नहीं नहीं, मैं घर नहीं जा सकती। अगर मैं अपने घर गई तो मेरे भैया मुझे जान से मार देंगे।
अगर तुम बुरा ना मानो तो एक बात कहूँ?
जी बोलिए।
तुम आज मेरे घर पर रुक जाओ।
ये क्या कह रहे हैं आप?
हाँ, और कल सुबह होते ही तुम Varun को ढूंढ लेना।
लेकिन Varun यहाँ आएगा और उसे मैं यहाँ नहीं मिली तो वो बहुत परेशान होगा।
अगर वो यहाँ नहीं आया तो आप यहाँ बैठे बैठे बहुत परेशान हो जाएंगी। और हाँ, ये जगह लड़कियों के लिए बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है। देखो, अभी थोड़ी देर में अंधेरा हो जाएगा और यहाँ पर ज़्यादातर शराबी लोग आते जाते रहते हैं, इसीलिए तुम्हारा यहाँ अकेले रहना सही नहीं होगा। और तुम मुझसे डरो मत, मैं कोई ऐसा वैसा आदमी नहीं हूँ। तुम मेरे ऊपर भरोसा कर सकती हो। आप ज़्यादा सोचिए मत, चलिए मेरे घर।
ठीक है।
चलिए, लाइए बैग मुझे दे दीजिए। आइए, ये रहा मेरा घर।
कौन कौन रहता है तुम्हारे घर पे? कोई दिख नहीं रहा।
मैं यहाँ अकेला ही रहता हूँ। आप सुबह से बैठी बैठी इंतजार करके थक गए होंगी, आइए आराम कर लीजिए।
अरे अरे, ये आप क्या कर रहे हैं? आप अपने ही घर पे नीचे सोएंगे और मैं चारपाई पे? मुझे अच्छा नहीं लगेगा।
ऐसी कोई बात नहीं है, आप हमारे लिए मेहमान की तरह हैं और मेहमान की इज्जत करना हमारा पहला फर्ज होता है। आप वहीं आराम कीजिए, मैं ठीक हूँ यहाँ।
नहीं नहीं, आप चारपाई पे आराम कीजिए, मैं वहाँ पर बैठ जाती हूँ।
नहीं नहीं, आप वहीं पे बैठिए, मैं ठीक हूँ यहाँ। उठिए, ये लीजिए चाय पी लीजिए, आपका सर हल्का हो जाएगा।
अरे आपने इतनी तकलीफ क्यों की?
इसमें तकलीफ की क्या बात है, ये तो मेरा रोज का काम है। ये लीजिए, आप चाय पीजिए। आप इतना सोच क्यों रही हैं? लीजिए पीजिए चाय। आप चाय पीकर तैयार हो जाइए, तब तक मैं खाना बना लेता हूँ। उसके बाद हम लोग Varun को ढूंढने चलते हैं। आपके पास Varun की कोई फ़ोटो है?
नहीं, फोटो तो नहीं है।
अब हम उसे कैसे ढूंढेंगे? अगर उसकी फ़ोटो होती तो किसी को दिखाकर उसके बारे में पूछ सकते थे, लेकिन अब हम किसी से पूछ भी नहीं सकते।
हम लोग Varun का यही इंतज़ार करते हैं, हो सकता है वो मुझे ढूंढते ढूंढते यहाँ तक आ जाए।
हाँ, हमारे पास अब और कोई रास्ता भी नहीं है। आप अपने घर वापस क्यों नहीं चली जाती?
नहीं नहीं, मैं अपने भैया के डर से घर नहीं जा सकती। आज फिर सुबह से शाम हो गई, लेकिन Varun आज भी नहीं आया।
तो अब क्या करें हम लोग?
शाम होने वाली है, चलो तुम्हारे घर चलते हैं।
आइए चलते हैं हम लोग।
अभी आई। काश Varun आ जाए। उसने मुझसे वादा किया था, लेकिन शायद वादे के साथ साथ उसने मेरा भी साथ छोड़ दिया है। हो सकता है उसकी ज़िंदगी में कोई और आ गया हो। उठिए, देखिए सुबह हो गई है, आप चाय पी लीजिए।
अरे आपने सुबह सुबह इतनी तकलीफ क्यों की?
अरे नहीं नहीं, इसमें तकलीफ की क्या बात है, आप चाय पी लीजिए।
ये घर की सफाई आप ही ने की है क्या?
हाँ हाँ, मैंने ही की है। क्यों, अच्छी नहीं हुई क्या?
नहीं नहीं, सफाई अच्छी हुई है, लेकिन आप ये सब क्यों कर रही हैं? आपको ये सब करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं कर लूँगा।
मुझे आपके घर पे रहते हुए इतने दिन हो गए हैं, तो मैं इतना काम तो कर ही सकती हूँ।
ठीक है, अच्छा मैं खाना बना लेता हूँ, फिर अभी मुझे खेतों की तरफ भी जाना है।
मैंने खाना बना दिया है,
क्या खाना भी बना दिया है?
आप हाथ पैर धोकर आइए, मैं खाना निकालती हूँ।
तुम यहाँ क्या करने आई हो? और तुम्हें किसने बताया कि मैं यहाँ काम कर रहा हूँ?
मैंने सोचा आपको भूख लगी होगी, इसलिए खाना लेकर आई हूँ, और आपके गांव के लोगों से पूछते पूछते यहाँ तक आ गई। इतना सोच क्या रहे हो, आइए ना खाना खाइए।
यार ये मेरी सफ़ेद शर्ट कहाँ चली गई? कल तो यहीं पर रखी थी मैंने, तो फिर ये मिल क्यों नहीं रही है?
ये लीजिए, आप यही शर्ट ढूंढ रहे थे?
हाँ हाँ यही शर्ट, पर तुम्हें कहाँ से मिली? मैं इसे कितनी देर से ढूंढ रहा था।
मैंने देखा शर्ट गंदी थी, इसलिए मैंने इसको धुलकर सूखने के लिए डाल दिया था।
लाइए।
आइए खाना खा लीजिए, बैठिए। आप इतना उदास क्यों हैं?
कुछ नहीं, बस ऐसे ही।
बताइए ना, क्या बात है?
मैं तुमसे एक बात कहना चाहता हूँ।
बोलो, क्या कहना है?
मैं ये कह रहा था कि तुम्हें अब अपने घर चले जाना चाहिए। हाँ Krishika, अब तुम्हें अपने घर वापस जाना ही होगा, क्योंकि मैं तुम्हें अब और तकलीफ नहीं देना चाहता।
तकलीफ तो तुम दे चुके हो।
क्या मतलब?
हाँ, क्योंकि मुझे तुमसे प्यार हो गया है।
अगर मैंने भी Krishika से बता दिया कि मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ तो शायद फिर ये मेरे बिना खुश नहीं रह पाएगी। नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता। अगर लोगों को हमारे बारे में पता चल गया तो फिर वो क्या सोचेंगे और हम उन्हें क्या जवाब देंगे? और अगर कभी हमें Varun मिल गया तो क्या बताएंगे Varun को हम? यही कि तुम्हारे न मिलने की वजह से हम दोनों ने शादी कर ली। नहीं, ये नहीं हो सकता। मैं किसी की अमानत को अपने पास नहीं रख सकता, इसलिए तुम्हें अपने घर जाना ही होगा।
ठीक है, तुम जैसा कहोगे मैं वैसा करूँगी, लेकिन अगर मैं घर वापस गई तो मेरे भैया मुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे।
उसकी फिक्र तुम बिल्कुल मत करो, मैं तुम्हारे घर तक तुम्हें छोड़ने चलूँगा और तुम्हारे भैया से बात भी करूँगा। मुझे पूरा विश्वास है कि वो तुम्हें माफ़ कर देंगे और फिर से अपना लेंगे।
नहीं, मेरे भैया मुझे कभी माफ़ नहीं करेंगे। अभी तुम उनको नहीं जानते हो, वो तुम्हारी तरह बिल्कुल भी नहीं है।
हाँ, लेकिन शायद तुम्हें पता नहीं है कि अपनों से बिछड़ने के बाद पत्थर दिल भी रो देते हैं। वो तो फिर भी इंसान है और तुम्हें इतने दिनों बाद पाने से वो बहुत ही खुश होंगे। चलो हम लोग घर चलते हैं और कल सुबह ही तुम्हारे घर के लिए निकलेंगे।
विपिन, मुझे बहुत तेज़ भूख लगी है, अब मैं नहीं चल पाऊंगी।
ठीक है, तुम यहीं पर रुको, मैं दुकान से तुम्हारे लिए कुछ खाने के लिए लेकर आता हूँ।
भैया, आपने इनको देखा है?
नहीं भाई।
भाई,
हाँ,
भाई इनको कहीं देखा है?
Varun नाम है तुम्हारा?
हाँ,
मेरे साथ आओ तुम। Krishika,
तुम मुझे अकेला छोड़कर कहाँ चले गए थे? मैंने तुम्हें कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा, पर तुम कहाँ चले गए थे? बोलो, तुम कुछ बोलते क्यों नहीं?
उस दिन जब मैंने तुमको वहां बुलाया था। पंचम भाई, पंचम भाई,
हाँ भाई बताओ।
भाई वो मुझे 10,000 रुपये की ज़रूरत थी, मुझे बहुत इम्पोर्टेंट काम है।
पर ऐसा कौन सा काम आ गया जो तुझे इतने ज़्यादा पैसों की ज़रूरत पड़ गई?
भाई बात यह है कि मैं Krishika को अपने साथ लेकर शहर जा रहा हूँ।
अच्छा ये बात है, ठीक है तुम यहीं रुको, अभी मैं पैसे लेकर आ रहा हूँ। ये लो पूरे 10,000 रुपये।
धन्यवाद भाई, मैं कुछ महीनों में वापस आकर तुम्हारे सारे पैसे दे दूंगा।
हेलो,
हेलो Ajeet भाई, वो Varun तुम्हारी बहन को लेकर अपने साथ शहर जा रहा है।
हाँ बोलो। क्या? बोल मेरी बहन कहाँ है? कहाँ से भगा के ले जा रहा है? बोल, नहीं तुझे मैं जान से मार दूंगा। बोल मेरी बहन कहाँ है? बता नहीं तुझे जान से मार दूंगा। बोल, रुक जाओ, बता देने तेरे लिए अच्छा नहीं होगा। बोल मेरी बहन कहाँ है?
बताता हूँ, बताता हूँ। वो हरदोई मोड़ के पास है। ये Krishika कहाँ चली गई? मैंने तो इसे यहीं बुलाया था, कहाँ चली गई है?
बोल मेरी बहन कहाँ है? कहाँ बुलाया था उसे तूने? बोलता क्यों नहीं? बोल मेरी बहन कहाँ है? तूने मुझे गलत जगह बताई थी। सच सच बता दे, आखिरी बार पूछ रहा हूं, सच सच बता दे Krishika कहाँ है?
मैंने उसे पुल के पास बुलाया था, लेकिन वो वहाँ नहीं पहुँची। जब मैं वहाँ पहुँचा तो वो वहाँ नहीं थी। मुझे नहीं मालूम कि वो कहाँ गई।
मैं तुझे जान से तो नहीं मारूंगा, लेकिन जब तक मेरी बहन नहीं मिल जाती तब तक तू यहीं सड़ेगा। ये बाहर नहीं निकलना चाहिए। आज से तुझे बंद किए हुए पूरा 1 साल हो गया है और मेरी बहन को भागे हुए भी 1 साल हो गया है, लेकिन उसका कहीं भी कोई पता नहीं चला। मैंने उसे ढूंढने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो कहीं नहीं मिली। मुझे लगता है तुम्हें यहाँ कैद करके कोई फ़ायदा नहीं, तुम्हें तुम्हारी सज़ा मिल चुकी है।
क्या?
हाँ, अब तुम्हें यहाँ रखने से कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि अब हम लोग तुम्हें बेवजह परेशान नहीं करना चाहते।
अब तुम अपने घर जा सकते हो। जाओ, मैंने तुम्हें माफ़ किया।
फिर मैंने तुम्हारी फ़ोटो के ज़रिए तुम्हें ढूंढना शुरू किया, लेकिन फिर भी तुम्हारा कोई पता नहीं मिला। लेकिन तुम कहाँ चली गई थी?
उस दिन जब तुम नहीं आए थे तो मैं काफ़ी देर तक वहीं बैठी इंतज़ार कर रही थी। तभी वहाँ से विपिन मुझे अपने घर ले गए और तुम्हें ढूंढने में मेरी बहुत ही मदद की, लेकिन तुम्हारा कोई पता नहीं लगा। और Varun, तुम विपिन को गलत मत समझना, इन्होंने मुझे हमेशा तुम्हारी अमानत की तरह समझा है। ये बहुत ही अच्छे आदमी हैं। मैं पहले भी तुम्हारी थी और आज भी सिर्फ तुम्हारी हूँ।
हाँ, मैं जानता हूँ, मुझे तुम्हारे ऊपर पूरा विश्वास है। भाई, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, मैं आपका एहसान कभी नहीं भूलूंगा। चलो Krishika, हम लोग चलते हैं।
हाँ चलो विपिन, मैं चलती हूँ, तुम अपना ख्याल रखना।
रुको, तुम्हारा बैग।
ये लो अपना बैग।